जेरूसलम के क्लैशेस के बारे में आपने सुना ही होगा, बहुत सारी वीडियोस भी आपने देख ली होगी, डेली न्यूज़पेपर में इसकी रिपोर्ट्स भी आ रही हैं। अभी इस रिस्पेक्ट में अगर बात की जाए तो ये क्लैशेस हुए क्यों है? वैसे ये क्लैशेस हर साल होते हैं। इस पे एक और इश्यू भी जुड़ गया है कि शेख जर्रा का जो इलाका है ईस्ट जेरूसलम में, उस ईस्ट जेरूसलम के इलाके में जो इजरायलीज हैं वो कहीं ना कहीं अरब फैमिलीज को बाहर निकाल फेंकना चाहती हैं। इस शेख जर्रा के इलाके में बहुत सारी अरब फैमिलीज कई सौ सालों से रह रही हैं, लेकिन इस रिस्पेक्ट में एक डिस्प्यूट चल रहा है इसराइल की सुप्रीम कोर्ट में। उसके साथ साथ ये जो वायलेंस हुआ है और इसके कंटेक्स्ट में कैसे इजरायलीज इस जेरूसलम के आसपास के इलाके में इतने स्ट्रांग हो रहे हैं, इन सब चीज़ों को बहुत डिटेल में मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो न्यूज़, ज्यूज और अरब्स की फाइट, अभी की प्रेजेंट सिचुएशन क्या है और ये क्लैशेस इस साल क्यों हुए हैं और हर साल ही होते हैं ये इस रिस्पेक्ट में। तो आप देखोगे मंडे को इजरायली पुलिस ने Al-Aqsa Mosque को स्टॉर्म किया ईस्ट जेरूसलम में। ईस्ट जेरूसलम पूरी तरीके से इसराइल के कब्जे में, मैं आपको पहले बता दूं। वेस्ट जेरूसलम में भी बहुत से पॉकेट्स में इसराइल की चलती है, हाँ बहुत सारे पॉकेट्स पैलेस्टीनियंस के हाथ में भी हैं। और 10 मई को आया जेरूसलम डे, और इस दिन ये जो जियोनिस्ट क्राउड थे वो कहीं ना कहीं जो मुस्लिम इलाके थे, जो अरब इलाके थे पैलेस्टीनियंस के, वहां पे घुस के जाके अलग-अलग प्रकार के नारेबाजी कर रहे थे, जिसके चलते क्लैशेस और ज्यादा बढ़ गए। और ये क्लैशेस स्पेशली जो मुस्लिम फास्टिंग मंथ है ना रामादान का, इसमें कुछ ज्यादा ही हुए हैं। तो इस रिस्पेक्ट में हमको थोड़ी बहुत हिस्ट्री देखनी पड़ेगी। यहाँ पे मैं कुछ आपको हिस्टोरिकल लोकेशन दिखाना चाहता हूँ। ये डमास्कस गेट है, ओल्ड सिटी गेट है जेरूसलम का। इस गेट के थ्रू आप वेस्ट जेरूसलम से ईस्ट जेरूसलम में जा सकते हो, ईस्ट जेरूसलम से वेस्ट जेरूसलम में आ सकते हो। यहाँ पे एक बार इसराइल का नक्शा देख लीजिए। तो इसराइल के नक्शे में नॉर्थ में आपको लेबनान, नॉर्थ ईस्ट में सीरिया, फिर ईस्ट में जॉर्डन, साउथ में इजिप्ट का सिनाई पेनिनसुला, और यहाँ पे गाजा पट्टी है। इस गाजा पट्टी में हमास नाम के एक ग्रुप का राज है। हमास को बहुत सारी कंट्रीज ने टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन घोषित कर रखा है। और इस रिस्पेक्ट में जो स्टार है, this displays Jerusalem. ये पूरा का पूरा जो इलाका है जहां पे मैं रेड मार्क कर रहा हूं, ये है भाई वेस्ट बैंक, और इस वेस्ट बैंक में एक छोटी सी सिटी है जेरूसलम। और इस जेरूसलम सिटी को दो भागों में बांटा गया है। आपको ये ऑक्यूपाइड वेस्ट बैंक के अंदर ये जो जेरूसलम दिख रहा है, जेरूसलम के अंदर दो जेरूसलम बने हैं। एक तरफ आता है आपका ईस्ट जेरूसलम, एक तरफ आता है वेस्ट जेरूसलम। अब इस रिस्पेक्ट में अगर आप बात करो तो यहां पे आपको एक ओल्ड सिटी नजर आ रही है, ये वाली। इस ओल्ड सिटी को बड़ा करके इधर दिखाया गया है। इसमें दो तीन गेट्स दिख रहे हैं, पुराना गेट दिख रहा है, डमास्कस गेट जिसको ओल्ड गेट बोलते हैं, न्यू गेट दिख रहा है। इस रिस्पेक्ट में अंदर आपको डोम ऑफ द रॉक दिख रहा है, Al-Aqsa Mosque दिख रहा है, और इस पूरे के पूरे आप कह सकते हो स्ट्रक्चर को बोला जाता है हरम अल शरीफ। ये जो हरम अल शरीफ नाम का स्ट्रक्चर है, ये मुस्लिम्स के लिए जितना प्योर है उतना ही प्योर ये ज्यूइस के लिए है। ठीक है, मुस्लिम्स के लिए प्योर क्यों है? क्योंकि यहाँ पे Al-Aqsa Mosque है, डोम ऑफ द रॉक है। अगर आपको Al-Aqsa Mosque और डोम ऑफ द रॉक के बारे में नहीं पता है, खासकर डोम ऑफ द रॉक के बारे में, तो कुछ ही दिन पहले मैंने एनसीईआरटी 11th क्लास की हिस्ट्री में चैप्टर नंबर 4 में इस बारे में बताया है।
मेरे चैनल के आप वीडियो सेक्शन में जाइए, अगर अभी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ पे P three C four, sorry P three C four नहीं, पी टू सी फोर वाली ये एनसीईआरटी इलेवेंथ की हिस्ट्री खोलिए, ओके, और यहाँ पे आपको इस एनसीईआरटी इलेवेंथ हिस्ट्री में उमायद कैलिफेट दिख रहा होगा, ओके। तो इस रिस्पेक्ट में मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा सा ये एड स्किप हो जाने दीजिए जरा सा। हम्म, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो डोम ऑफ द रॉक मैंने इसमें दिखा रखा है आपको। Let me search it. तो इस वीडियो में जब आप ये लगभग 30-31 मिनट पे पहुंचोगे तो यहाँ पे मैंने आपको डोम ऑफ द रॉक के बारे में बताया है, जिसको किसने बनाया है, अब्द अल मलिक ने बनाया है। अब्द अल मलिक का टाइम कब से कब तक था, 685 से लेकर 705 एडी। ये जो डोम ऑफ द रॉक है ये एक रॉकी माउंट के ऊपर बना हुआ है और इस रिस्पेक्ट में ये आप कह सकते हो कि it is a very holy place for Muslims, चूंकि यहाँ पे माना जाता है कि जो नाइट जर्नी थी प्रॉफिट साहब की टू हेवन, वो बेसिकली इसी डोम ऑफ द रॉक से शुरू हुई थी। तो इस रिस्पेक्ट में आप कह सकते हो कि this place is very very holy for Muslims. और उसके साथ मैंने आपको बताया कि जो Temple Mount है, this is also a very holy site in Judaism. तो ज्यूज के लिए भी इलाका बहुत प्योर है और मुस्लिम्स के लिए भी इलाका बहुत प्योर है। अब इस रिस्पेक्ट में यहाँ पे एक और इलाका न्यूज में आ रहा है जिसका नाम है शेख जर्रा इलाका। इस तरफ ईस्ट जेरूसलम है, इस तरफ वेस्ट जेरूसलम है। वेस्ट जेरूसलम में एक और इलाका है शेख जर्रा। अब ये दो इलाके यहाँ पे बहुत ज्यादा न्यूज में हैं। एक तो आपका हो गया ये जो Al-Aqsa Mosque वाला इलाका है और एक इलाका हो गया आपका शेख जर्रा वाला इलाका। इस रिस्पेक्ट में जूज और अरब्स की हिस्ट्री के बारे में बात की जाए तो वर्ल्ड वॉर वन में ओटोमन एम्पायर हार गया था और आप देखोगे कि ये जो इलाका था जहां पे इस समय पे पेलेस्टीनियंस बसे हुए हैं, जहां पे इसराइल बसा हुआ है, ये ब्रिटेन के कंट्रोल में चला गया। अब उस समय पे ब्रिटेन के सामने एक चॉइस थी कि भाई जूइस को कहां पे रिलोकेट किया जाए। तो ब्रिटेन ने सोचा कि भाई ज्यूस को इस पेलेस्टीनियन अरब वाले इलाके में रिलोकेट कर देते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं शुरुआत में इस इलाके में ज्यूज ही रहा करते थे, बट पेलेस्टीन ने बोला कि ये हमारा घर है। ओके, तो जब ज्यूस ने बोला कि ये हमारा एंसेस्ट्रल घर है और इस पर्टिकुलर इलाके में ब्रिटेन ने इनको रीलोकेट करना शुरू किया, तो पेलेस्टीनियन अरब्स ने मना किया। उसके बाद भी ज्यूज यहाँ आते गए आते गए। 1920 से लेकर 1940 तक इस इलाके में बहुत सारे ज्यूज आए, क्योंकि वो यूरोप से भाग रहे थे। जर्मनी में जो जर्मनी का डिक्टेटर था आपका हिटलर, वो उनको परेशान कर रहा था। उस रिस्पेक्ट में आप देखोगे कि जैसे जैसे ज्यूज का नंबर बढ़ता चला गया इस इलाके में, ज्यूज और अरब्स के बीच में लड़ाई भी बढ़ती चली गई। 1947 में यूनाइटेड नेशंस ने ये वोट किया कि भाई पेलेस्टीन को दो भागों में बांट दो, एक सेपरेट ज्यूइश भाग होगा, एक सेपरेट अरब भाग होगा। ओके, और जेरूसलम एक इंटरनेशनल सिटी बनेगी जो कि इन दोनों के बीच में होगी।
इस प्लान को जूइश लीडर्स ने तो एक्सेप्ट कर लिया क्योंकि उनको इंटरनेशनल रिकॉग्निशन चाहिए था, बट अरब साइड ने सोचा कि ये हम तो यहाँ पे रह ही रहे हैं, हमें तो रिकॉग्निशन नहीं है, हमें किसी की रिकॉग्निशन की जरूरत नहीं है। तो प्लान कभी इंप्लीमेंट तो नहीं हुआ, लेकिन 1948 में ब्रिटिश रूलर्स चले गए और जूइश लीडर्स ने कहा कि भाई अब ये हमारा देश है और हम अपनी कंट्री बना रहे हैं इसराइल। पैलेस्टीनियंस ने ऑब्जेक्ट किया और उस रिस्पेक्ट में आप देखोगे कि आसपास की जो अरब कंट्रीज थी उन्होंने यहाँ पे अटैक कर दिया। तो ब्रिटिश रूलर्स गए, इजरायलीज ने डिक्लेयर किया भाई ये है इसराइल। उस रिस्पेक्ट में आसपास की जो अरब कंट्रीज थी और वहां पे बहुत सारे जो लोग थे उन्होंने अटैक कर दिया, एक लड़ाई हुई और इस लड़ाई में इसराइल जीत गया। Hundreds of thousands of Palestinians को यहाँ पे भागना पड़ गया, उनको मारा गया, जिसको बोला गया अल नकबा कैटेस्ट्रॉफ। बाद में आप देखोगे कि बहुत सा इलाका इस पर्टिकुलर इवेंट में इसराइल के कब्जे के अंदर चला गया। लेकिन बगल की जो कंट्री थी जॉर्डन, जो कि फिलिस्तीनियों को, पैलेस्टीनियंस को सपोर्ट कर रही थी, जॉर्डन ने वेस्ट बैंक के ऊपर कब्जा कर लिया, इजिप्ट ने गाजा पट्टी के ऊपर कब्जा कर लिया, क्योंकि इस समय पे जॉर्डन और इजिप्ट दोनों इसराइल के अगेंस्ट थे। ओके, और ये जो जेरूसलम था, वेस्ट जेरूसलम आ गया इसराइल फोर्सेस के हाथ में और ईस्ट जेरूसलम चला गया जॉर्डेनियन फोर्सेस के हाथ में। ये थी कहानी 1948 की। 1967 में फिर से सिक्स डे वॉर छुड़ गया और इस 1967 के वॉर में इसराइल ने जबरदस्त तरीके से सबको हराया। सीरिया का गोलन हाइट छीन लिया, इजिप्ट का सिनाई पेनिनसुला छीन लिया, बहुत बाद में लौटाया। ये जो गाजा पट्टी थी, ये गाजा पट्टी भी इसराइल के कंट्रोल में आ गई और इसराइल ने ईस्ट जेरूसलम के ऊपर भी कब्जा कर दिया और जॉर्डन को पीछे ढकेल दिया। इस रिस्पेक्ट में मैंने एक और वीडियो बनाई इसराइल को लेके। आप सिर्फ इसराइल मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ यूट्यूब में सर्च मार दीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगी जिसका टाइटल है why Israel so powerful thumbnail पे इसराइल की लोकेशन भी दिखा रखी है। तो understanding land border history of Israel through maps, ये इस वीडियो का प्रॉपर टाइटल है, तो आप इस वीडियो को जाकर देख लीजिए, आपको और बहुत आइडिया लग जाएगा इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। ओके, फिर आप देखोगे कि बहुत सारे पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज डिसेंडेंट्स जो कि गाजा और वेस्ट बैंक में रह रहे थे, कहीं ना कहीं वहां पे परेशान होने लगे, क्योंकि भाई जेरूसलम पूरा ही के पूरा इसराइल के कब्जे में चला गया था। उस रिस्पेक्ट में वो पैलेस्टीनियंस जो कि भाग के जॉर्डन में चले गए थे, सीरिया में चले गए थे, लेबनान में चले गए थे, वो लगातार इसराइल से बोल रहे थे कि हमारे हम जमीन में वापस आने दो। इसराइल ने जमीन में आने से वापस मना कर दिया। इसराइल ने बोला कि this is a Jewish state और बहुत ज्यादा मुस्लिम्स आएंगे तो इसका जो ओरिजिनल जूइश स्ट्रक्चर है वो चला जाएगा। इस रिस्पेक्ट में जॉर्डन सॉरी इसराइल यहाँ पे पूरी तरीके से वेस्ट बैंक के ज्यादातर इलाकों पे कब्जा करके बैठ गया है। अब अगर आप वेस्ट बैंक देखोगे ना, अगर ये वेस्ट बैंक है और उसमें यहाँ पे जेरूसलम है, तो वेस्ट बैंक में छोटे-छोटे पॉकेट्स बने और इन छोटे-छोटे पॉकेट्स में फिलिस्तीन्स, पैलेस्टीनियंस रहते हैं। लेकिन जो ओवरऑल ईस्ट जेरूसलम है और ईस्टर्न जो बॉर्डर है जॉर्डन वाला, उसको कहीं ना कहीं इजरायली फोर्सेस कंट्रोल करती हैं। तो बीच में जो पैलेस्टीनियंस है ना, अगर वो फंस गए हैं, ओके, और जब वो फंस गए हैं तो कहीं ना कहीं वो ज्यादा कुछ कर नहीं सकते और इस इलाके में पैलेस्टीनियंस के खिलाफ अत्याचार भी बहुत होता है।
लेकिन वो पलट के जवाब भी बहुत देते हैं, तो लड़ाई अक्सर कर यहाँ पे चलती रहती है। इसराइल बोलता है कि पूरा का पूरा जेरूसलम उनकी अब कैपिटल है। पेलेस्टीनियंस बोलते हैं कि नहीं भाई, ये जो ईस्ट जेरूसलम है, फ्यूचर में जब हमारी पेलेस्टीन कंट्री बनेगी तो उसकी कैपिटल ईस्ट जेरूसलम होगा। इस रिस्पेक्ट में इस वेस्ट बैंक के इलाके में और पूरे जेरूसलम के इलाके में बहुत सारे सेटलमेंट्स इन इजरायलीज ने बना दिए हैं और वहां पे छह लाख ज्यूज रहते हैं जिनको निकाल पाना ऑब्वियस सी बात है बहुत मुश्किल है। अब इस रिस्पेक्ट में कि जो होली मंथ आता है ना रमादान का, यहाँ पे क्लैशेस बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। हुआ ये कि जब तेरह अप्रैल के लगभग पे मुस्लिम्स की पूजा होती है रोज, भाई वो लोग मतलब अपने भगवान को याद करने के लिए जाते हैं। अभी इस रिस्पेक्ट में भीड़ बहुत ज्यादा बढ़ने लगी इस इलाके में। जब भीड़ इस इलाके में बढ़ने लगती है तो इजरायली फोर्सेस थोड़ा सा घबरा जाती थी। तो इजरायली फोर्सेस ने यहाँ पे कुछ कंडीशंस लगा दी। कंडीशंस क्या लगाई कि ये जो आपका डमास्कस गेट प्लाजा है, जिसकी फोटो मैंने शुरू में दिखाई, इस डमास्कस गेट प्लाजा के समय पे 12 अप्रैल के लगभग से बहुत सारे मुस्लिम्स जाने पूजा करने के लिए जाने लगते हैं। तो यहाँ पे पहली बात तो इजरायली पुलिस ने बैरिकेड लगा दिए, उनको ईस्ट जेरूसलम में घुसने नहीं दिया। और ईस्ट जेरूसलम में Al-Aqsa Mosque है, वहां पे वो जाना चाहते हैं बट इजरायली फोर्सेस जाने नहीं दे रही। उस रिस्पेक्ट में बाद में इसराइल क्या बोलता है कि भाई एक दिन में मैक्सिमम दस हजार लोग पूजा कर सकते हैं अल-अक्सा पे। तो 16 अप्रैल को इसराइल एक नियम कानून निकालता है कि per day maximum number of persons who can offer prayer at Al Aqsa are ten thousand. अभी इसके बाद यहाँ पे वॉयलेंस कंटिन्यू हो, वॉयलेंस शुरू हो गया। पैलेस्टीनियंस ने बोला कि भाई हम तो कितने भी नंबर में पूजा करने वाले हैं, तुम कौन होते हो हमको रोकने वाले। और वॉयलेंस छिड़ गया। अभी एक साइड ने वॉयलेंस किया तो दूसरे साइड ने भी वॉयलेंस किया। सात मई को खबर ये आई कि जो वॉयलेंस हुआ है उसमें 200 पीपल यहाँ पे इंजर्ड हो गए। अब शेख जर्रा नाम की जो मैंने आपको यहाँ पे जगह बताई है, इस शेख जर्रा में कहीं ना कहीं बहुत सारी अरब फैमिलीज रहती हैं। इन अरब फैमिलीज को हटा के जूइश फैमिलीज अपने, मतलब जो जूइश स्टेट है वो अपने जू फैमिलीज को भी सेटल कर रहा है। धीरे धीरे इस इलाके में जूइश सेटलमेंट फैला रहा है इसराइल। इस रिस्पेक्ट में जब ये अल-अक्सा वाला इंसिडेंट हुआ तो सुनने में ये आया कि बहुत सारे अरब जो कि शेख जर्रा के इलाके में रहते थे, उन्होंने जूइश फैमिलीज को निकाल के वहां से धक्के मार के बाहर कर दिया। सुप्रीम कोर्ट को, इसराइल की सुप्रीम कोर्ट में एक सुनवाई भी चल रही है शेख जर्रा को लेके कि भाई ये इलाका हिस्टोरिकली किसका है किसका नहीं है। तो इस रिस्पेक्ट में आप देखोगे कि ईस्ट जेरूसलम और वेस्ट जेरूसलम के वो पॉकेट्स जहां पे ये पेलेस्टीनियंस रहते हैं, इन्होंने भाई बमबारी करनी शुरू कर दी, गोलियां चलानी शुरू कर दी दूसरे साइड की तरफ। और ऑब्वियस सी बात है, इसराइल भी यहाँ चुप रहने वाला है नहीं, इसराइल ने रिटेलिएट किया, बहुत सारे लोगों की यहाँ पे जान गई है। तो ये पूरा का पूरा वॉयलेंस है। उसके बाद 10 मई को बवाल, 10 मई को इसराइल में नेशनल हॉलिडे होता है, जेरूसलम डे होता है, और इस दिन बहुत सारे जो राइट विंग इसराइलीज हैं वो मार्च करने लगे, और वो मार्च करने लगे ओल्ड सिटी में, और उन ओल्ड सिटी के भी उन इलाकों में जहां पे मुस-, पेलेस्टीनियन मुस्लिम्स मेजॉरिटी में। तो जब, जब उस इलाके से मार्च करोगे और तुम्हारे मार्च में रिलीजियस फर्वर है तो लड़ाई होगी होगी। तो इस रिस्पेक्ट में भी आप कह सकते हो कि 10 मई के लगभग पे बहुत सारा वायलेंस यहाँ पे हुआ है।
तो ये पूरी की पूरी यहाँ पे टेंशन है। I hope आप समझ पा रहे होंगे कि ये जेरूसलम का क्या सीन है, गाजा का क्या सीन है, वेस्ट बैंक का क्या सीन है। अब आप समझिए ये जेरूसलम न्यूज में है और न्यूज में इसलिए भी है क्योंकि भाई यहाँ पे कुछ होली आप कह सकते हैं रिलीजियस साइट्स इन्वॉल्व हैं। तो इन होली रिलीजियस साइट्स से रिस्पेक्ट में क्वेश्चन बन सकता है आपकी यूपीएससी के वर्ल्ड हिस्ट्री के सिलेबस में। इसलिए मैं कहता हूं कि जो मेरी क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी की हिस्ट्री है ना, उसको एक बार देख लेना, क्योंकि उसको थीम्स ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री में चैप्टर नंबर फोर में इस पर्टिकुलर इलाके के बारे में मैंने काफी डिटेल में आपको चीजें समझा रखी। तो एक और रिस्पेक्ट में ये पर्टिकुलर पीपीटी और वीडियो मैंने इसलिए बनाई है कि भाई प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से और मेंस के पर्सपेक्टिव से ये पूरा का पूरा टॉपिक यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो रहा है। और वैसे हर साल जब भी रामादान का होली मंथ आता है इस इलाके में क्लैशेस होते ही होते हैं, इस बार थोड़े से ज़्यादा हो रहा है। तो I hope आपको काम की चीज़ें यहाँ पे पता चल गई होंगी। Thank you for watching, have a great day. अब इस रिस्पेक्ट में यूएस ने क्या कहा, यूरोपियन यूनियन ने क्या कहा, यूनाइटेड नेशंस ने क्या कहा, इसके बारे में मैं अक्सर कर आपसे न्यूज़पेपर एडिटोरियल्स में डिस्कशन करता ही रहता हूँ। Good bye.